नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, जैसे जैसे करके सर्दियां नज़दीक आती जा रही हैं, हमारे गार्डन के अंदर जो परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट थे या फिर जो है जो ऑर्नामेंटल प्लांट हमने अपने गार्डन के अंदर लगाए थे, उनमें से बहुत सारे जो हैं वो अपनी डोरमेंसी में या तो जा चुके हैं या फिर धीरे धीरे करके जा रहे होंगे। फ्लावरिंग प्लांट की बात अगर करी जाए तो बहुत सारों के अंदर जो है फ्लावरिंग आना या तो बंद हो गई है या फिर फ्लावर्स आ रहे होंगे तो थोड़े छोटे आ रहे हैं। आज की इस वीडियो को एक रिमाइंडर वीडियो मानिएगा या फिर जो है जो लोग न्यू हैं उनके लिए तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने ही वाली है। आज की अपनी इस वीडियो में हम कुछ ऐसे ऑर्नामेंटल प्लांट या फिर जो है फ्लावरिंग प्लांट जो हैं अभी जिसको हम अपने गार्डन के अंदर लाकर जो है उनसे अपने गार्डन की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं, साथ ही साथ उनसे हम ढेर सारी क्वांटिटी में फ्लावर्स ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों पर जो है बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक, कमेंट और शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ मेरे वो दोस्त जो मेरी इस वीडियो पे नए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिलती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी के साथ जो ऑर्नामेंटल प्लांट शेयर करूंगा और जिसकी मैं, जिसको मैं सजेस्ट करूंगा कि इसको आप अपने गार्डन के अंदर ज़रूर ऐड कीजिए, ये है कोलियस। कोलियस बहुत सारे जो है वेरिएशन, कलरफुल वेरिएशन में आपको जो है नर्सरी के अंदर मिल जाएगा और इसकी वैरायटीज़ की शायद गिनती भी नहीं करी जा सकती। यहाँ पर मेरे पास जो हैं ये तीन वैरायटीज़ आपके पास रखी हुई हैं। ये किनारे किनारे जो दोनों हैं वो सेम हैं, ये वाली अलग है और ये अलग है। और इसके अलावा जो है एक ये वैरायटी मेरे पास है कोलियस की। इसके पत्ते थोड़े ज़्यादा बड़े-बड़े होते हैं और इनकी मुझे कुछ कटिंग्स लगाकर इनसे भी नए प्लांट बना लेने हैं। अभी इनकी कटिंग भी लगाई जा सकती है, साथ ही साथ जो है आप इनकी नर्सरी से सैपलिंग्स भी ले सकते हैं या जो है अपने आस पड़ोस से कटिंग वगैरह लेकर लगा सकते हैं। पुराने पौधे हों तो बहुत अच्छा है, आप उनकी कटिंग से नए पौधे बना सकते हो। अगला जो प्लांट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, जिसमें विंटर में बहुत ही ब्लास्टिंग ब्लूमिंग होती है, बहुत हैवी क्वांटिटी में ब्लूम्स होते हैं। मेरे गुलदावदी के प्लांट इस समय बहुत अच्छे चल रहे हैं। इनफैक्ट अब इनके अंदर बड्स भी आना शुरू हो गई हैं, तो मैंने अब पिंचिंग भी इनकी बंद कर दी है। और इस बार ऐसा होने वाला है कि मेरी गुलदावदी जो है वो नवंबर के मंथ में ही या फिर दिसंबर के स्टार्टिंग से जो है वो खिलना शुरू हो जाएगी। तो गुलदावदी बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसकी दो वैरायटीज़ आपको मिलनी मिलने मिलेंगी। एक तो इसकी हाइब्रिड वैरायटी जो आती है जिसके पौधे थोड़ा छोटे-छोटे होते हैं, दूसरी देशी वैरायटी जो आती है जिसके पौधे थोड़ा बड़े-बड़े होते हैं। मैंने भी इस बार जो है इनके थोड़े और कलर्स जो है वो नर्सरी में जाके ऐड करने हैं। अभी तो नर्सरी में इनके फ्लावरिंग प्लांट नहीं मिल रहे हैं हमारे यहाँ पे। जैसे ही मिलना शुरू होंगे मैं इनके कुछ कलर्स और ऐड करूँगा, क्योंकि मेरे पास जो हैं वो चार से पाँच कलर हैं और थोड़ा और कलर्स मैं अपने गार्डन के अंदर इनका ऐड करना चाहूँगा। तो गुलदावदी बहुत अच्छा ऑप्शन है, इनको अभी आप अपने गार्डन के अंदर ज़रूर ऐड कीजिए। अगला प्लांट जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा ये है हाइब्रिड हिबिस्कस का। हाइब्रिड हिबिस्कस जो है अपने आप में विंटर का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है।
बहुत हैवी क्वांटिटी में फ्लावरिंग होती है और एक एडवांटेज इस प्लांट के साथ ये है कि सिर्फ विंटर ही नहीं, ये एक परमानेंट प्लांट है। एक बार अगर आप अपने गार्डन के अंदर इनको ऐड कर लेते हैं तो फिर आपको इनसे जो है वो परमानेंट फ्लावरिंग जो है वो मिलती ही रहेगी, कभी भी जो है इनकी ब्लूमिंग बंद नहीं होती। मैंने तो अपने हाइब्रिड हिबिस्कस से देखिए जो है वो ये येलो कलर का होता है, बीच में रेड कलर के डॉट होते हैं और इनको जो है पता नहीं कहाँ से आके जो है कुछ कटर पिलर्स खा रहे थे। आज फिर मैंने निकाला, एक दिन और मैंने आप लोगों को दिखाया था निकाल के। तो चार ये मैंने तैयार कर लिए हैं, एक ये है आपके पास। तो कटिंग वगैरह से तो तैयार हो ही जाता है, लेकिन फ़िलहाल जो है अभी नए प्लांट ऐड करने का टाइम आ गया है। मुझे इनके orange colour, white colour, hybrid hibiscus के जो हैं और ऐड करने हैं। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप हाइब्रिड हिबिस्कस जो है इस टाइम पर लाकर ऐड कीजिए। हम अगर परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट की बात कर रहे हैं तो हम रोज़ को कैसे भूल सकते हैं। गुलाब का पौधा जो है ये भी एवरग्रीन होता है, फ्लावरिंग तो इसमें जो है वो बारह महीने आपको देखने को मिलेगी, लेकिन विंटर में जो होता है इनके अंदर बहुत अच्छी ब्लूमिंग शुरू हो जाती है, बहुत ही कमाल के फ्लावर्स इनके अंदर आते हैं और हैवी क्वांटिटी में आते हैं। इनकी साइज़ भी थोड़ा जो है वो बड़ी हो जाती है एज यूजुअल। तो आप जो है रोज़ के प्लांट्स को इस टाइम पर लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। इस टाइप के क्रीपर रोज़ भी आपको नर्सरी के अंदर मिल जाएंगे। मेरे पास वाइट कलर है, इस बार मैं क्रीपर रोज़ की कुछ और वैरायटीज ऐड करूँगा। अभी तो ये छोटा पौधा है, धीरे धीरे करके जैसा जैसा बड़ा होगा और भी ज़्यादा जो है खूबसूरत लगेगा। और अगला जो मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा ये है विंका का। हाइब्रिड विंका जो है इस टाइम पर बहुत अच्छी ब्लूमिंग करता है और कलर्स की अगर बात करी जाए तो शायद आप इनके कलर को गिन कर जो है वो ख़त्म कर पाएँ, क्योंकि ये जो होता है आपका पौधा ये क्रॉस पॉलिनेट हो हो के जो है वो नए नए कलर्स बनाता रहता है। तो मेरे गार्डन के अंदर ये रेड कलर है, उसके बाद ये डार्क पिंक कलर है, पता नहीं कैसे आपको दिख रहा होगा वीडियो के अंदर। और ये वाइट पे जो है वो हल्का सा रेड पिंक वो आ गया है और ये पिंक कलर है, बहुत हैवी क्वांटिटी में इसके अंदर फ्लावर्स आ रहे हैं। ये पर्पल कलर वाला प्लांट है और इधर भी जो है देखिए आपको पर्पल के अंदर थोड़ा सा वेरिएशन जो है वो नज़र आएगा। यहाँ पर रेड और वाइट दोनों एक ही पॉट के अंदर जो है वो लगे हुए हैं। तो इस टाइम पर बिंका जो है बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप बिंका के प्लांट को लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। तो इस टाइम पर एक जो है कटीला पौधा जिसको आप कैक्टस और सैकुलेंट के बीच की कड़ी मान सकते हैं, ये है आपका यूफोरबिया मिली। यूफोरबिया मिली बहुत सुंदर फ्लावरिंग करता है और गुच्छों में जब फ्लावर्स आते हैं तो देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं। मैंने तो अपने एक ही पौधे से जो है ये ढेर सारे पौधे बना लिए हैं कटिंग्स लगा लगा कर, तो बहुत ईज़िली जो है तैयार हो जाता है। और ये एक बात इस पौधे की ये है कि ये बिल्कुल भी केयर नहीं मांगता। आप न, किसी एक कोने में जो है सैंडी सॉइल में लगा कर भूल भी अगर जाते हैं तो भी जो है इसको अच्छे से सनलाइट अगर मिलती रहेगी तो ये फ्लावरिंग करता रहेगा। तो यूफोरबिया मिली बहुत अच्छा ऑप्शन है, अभी आप लाकर इसको भी अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं।
इसके अलावा आप डहेलिया के ट्यूबर्स ग्रो कर सकते हैं, इनके सीड्स को ग्रो कर सकते हैं। डहेलिया की दो वैरायटीज आती हैं, एक आपकी आती है जो थोड़े बड़े साइज़ के फ्लावर्स आते हैं और एक इसकी मिनिएचर वैरायटी आती है, उसमें भी बहुत सारे कलर्स आपको मिल जाएंगे। ये तो मैंने अपने डहेलिया के प्लांट से कटिंग लगाई थी तो वो कटिंग चल गई है। और भी मैंने कटिंग्स लगाई हैं, आप लोगों के साथ कभी अपना डहेलिया जो है वो शो करूँगा सारा। मैंने पिछली बार बहुत सारे लगाए थे लेकिन ग्राउंड पर लगाया था तो कुछ जो है गलती से मुझसे ही जो है वो ख़राब हो गए। बाकी जो है कुछ हैं उनकी मैं कटिंग्स और भी लगाऊंगा। तो डहेलिया इस टाइम पर आप कटिंग से बहुत ईजिली या फिर जो है नर्सरी से आप इसकी सैपलिंग्स लाकर इसको ग्रो कर लीजिए। और सबसे अच्छी बात यह है कि फिर अगर आप इसको सेव करके इसके ट्यूबर्स को रख लेते हैं पॉट के अंदर ही या फिर निकाल कर, तो नेक्स्ट टाइम जो है जब ये ग्रो करेगा बारिश वगैरह के अंदर तो फिर आप इसकी कटिंग लगाकर इससे ढेर सारे नए प्लांट बना सकते हैं। तो अगला प्लांट जिसको आप अभी अब नवंबर के अंदर लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं, ये है आपका जो है एंथोरियम का। एंथोरियम में बहुत सारी कलर वैरायटीज आप सभी को मिल जाएंगी। यहाँ पर मेरे पास ये रेड कलर के फ्लावरिंग वाला प्लांट है, आपको पर्पल मिल जाएगा, वाइट मिल जाएगा, येलो मिल जाएगा, ऐसे और भी सारे कलर्स मिल जाएंगे। तो एंथोरियम इस टाइम पर लाकर ऐड करना बहुत अच्छा रहेगा। इंडोर प्लांट है, अगर आप इंडोर प्लांट पसंद करते हैं तो इंडोर प्लांट में अगर फ्लावरिंग प्लांट मिल जाए तो फिर क्या कहने। अगला प्लांट जिसको आप जो है इस टाइम पर लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं, ये है आपका पॉइंसेटिया। पॉइंसेटिया की ये पत्तियां हैं जो रेड कलर की दिख रही हैं, ये फ्लावर्स नहीं हैं। यही पत्तियां धीरे धीरे करके जो है वो ग्रीन में कन्वर्ट हो जाती हैं और उसके बाद जो है ये इस तरीके से दिखने लगती हैं। तो पॉइंसेटिया बहुत अच्छा ऑप्शन है। अभी लाकर आप अगर अपने गार्डन के अंदर ऐड करेंगे तो इनकी ये रेड कलर की जो लीव्स हैं ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। इसमें आपको येलो कलर भी मिल जाएगा, वाइट भी मिल जाएगा और येलो और रेड का कॉम्बिनेशन भी मिल जाएगा। मैंने उसकी कटिंग लगाई है लाकर और I hope कि वो कटिंग लग जाएगी क्योंकि उसके अंदर पत्तियां आ गई हैं और उसने ग्रोथ भी शुरू कर दिया है। तो चलिए अब आगे बात करते हैं अपने अगले फ्लावरिंग प्लांट्स पर। अभी मैंने हाल में ही कैलेंचो का ये येलो कलर अपने गार्डन के अंदर ऐड करने के लिए लिया है और कैलेंचो में मेरे पास रेड है, आपका ऑरेंज है और पिंक के दो शेड है मेरे पास और ये पांचवा जो है मैं अपने गार्डन के अंदर अब ऐड कर रहा हूँ। इसके अलावा इसकी देसी वैरायटी भी मेरे पास है। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है इस समय कैलेंचो। कैलेंचो को भी लाकर आप अपने गार्डन के अंदर इस समय नवंबर में अगर ऐड करेंगे तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च के एंड तक ये आपको अच्छे से फ्लावरिंग देता रहेगा। बाकी ये एक परमानेंट प्लांट है, अगर आप इसको सेव करके रखे रह जाएंगे तो सालों साल ही आपके गार्डन के अंदर चलता रहेगा। अगला प्लांट जो है वो शैल्बिया, जिसको मैं रेड बादशाह बोलता हूँ, लाल बादशाह, क्योंकि इसके रेड कलर वाला जो फ्लावरिंग प्लांट आता है देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। हालांकि इसमें पर्पल कलर भी मिल जाएगा, वाइट भी मिल जाएगा, लेकिन सबसे खूबसूरत इसका रेड लगता है। तो मैंने ये चार प्लांट इस बार ऐड किए हैं। पिछली बार मैंने छः से सात ऐड किए थे। मैं विंटर फ्लावरिंग प्लांट इस बार सोच रहा हूँ थोड़े थोड़े ही करके जो है वो सारे ऐड करूँगा, बहुत ज़्यादा नहीं क्योंकि टेंशन बढ़ जाती है। मेरे पास इंडोर प्लांट इतने ज़्यादा हैं कि मैं केयर फिर नहीं कर पाता। तो अगला प्लांट जो है आपका पिटोनिया का होगा। पिटूनिया विंटर का सबसे खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, बंचेज में फ्लावर्स आते हैं और अगर आप इसके सीड्स को सेव कर ले जाते हैं तो फिर ये लंबे समय तक आपके पास रहेगा। हालांकि जो है हर बार नए सीड लेके ग्रो करना या फिर नए सैपलिंग्स लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जो पुराने सीड्स होते हैं वो उनमें फिर अपने मदर प्लांट्स का कुछ नेचर आ जाता है, छोटे-छोटे होने लगते हैं फ्लावर्स। तो पिटूनिया बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको अभी आप लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा मैंने पैंजी के कुछ देखिए ये छोटे-छोटे सैपलिंग्स अभी लिए हैं, ये चार मेरे पास हैं। तो पेंजी बहुत अच्छा ऑप्शन है, इस टाइम पर आप पेंजी को भी ग्रो कर सकते हैं लाकर। पेंजी के अंदर तितलियों के आकार के बहुत खूबसूरत फ्लावर आते हैं। इसको मंकी फ्लावर के नाम से भी इस वजह से जाना जाता है क्योंकि इसमें जो फ्लावर्स का शेप होता है वो जैसे बंदर के चेहरे के जैसे होता है। तो पेंजी बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा बर्बीना आप ऐड कर सकते हैं। ये बर्बीना की सैपलिंग्स हैं, मैंने दो ही अभी ऐड किए हैं और काफ़ी सारी सीडलिंग मैंने की है। I hope कि वो ग्रो कर जाए। मैंने सीडलिंग्स का थोड़ा लेट आकर किया है। और जेरेनियम बहुत अच्छा ऑप्शन है। जेरेनियम के देखिए ये टोटल ये तीन सैपलिंग्स मेरे पास हैं, अभी एक बाहर भी है, यानी चार हैं मेरे पास। तो जेरेनियम मैंने ऐड किया है। ये पिटूनिया की छोटी छोटी सीडलिंग है। अगला जो प्लांट है ये है आपका बहुत ही छोटे छोटे वाइट कलर के और पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं इनके अंदर और काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। देखिए मेरे मुंह में नाम होता है फिर अटक जाता है। एलाइसम नाम है इनका। तो एलाइसम अभी लाकर आप अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। एलाइसम की एक खूबसूरती ये है कि इसके फ्लावर्स बहुत बड़े-बड़े तो नहीं होते, लेकिन जब इसके अंदर फ्लावर्स आना शुरू होते हैं ना तो पत्तियां दिखती ही नहीं, सिर्फ फ्लावर्स ही नज़र आते हैं। बहुत ही छोटे-छोटे बारीक-बारीक फ्लावर्स होते हैं, लेकिन पूरा का पूरा प्लांट फ्लावर्स से भर जाता है। अभी इधर मेरे कुछ सैपलिंग्स रखी हुई हैं, इनके बारे में बात करते हैं। तो और बहुत सारी सीडलिंग भी मैंने करी हुई है, सीडलिंग सारी मेरी यहाँ पे हैं। इनमें से कैलेंडुला जो है वो ग्रो कर गया है। तो कैलेंडुला अभी आप जाएंगे तो आपके यहाँ सरकारी नर्सरीज जो होती हैं वहाँ पर बहुत ईज़िली बहुत सस्ते दामों पर मिल जाएगा। मैंने तो सीड मंगा लिए थे, इस वजह से मैंने सीड लगा लिए। तो कैलेंडुला इस टाइम पर आप ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास ये बिगोनिया है। बिगोनिया के दो कलर और हैं। अभी छोटी-छोटी सैपलिंग हैं, थोड़ा ठीक नहीं ग्रो कर रही थी। मैं इनको जब लेके आया था तो इनकी हालत थोड़ी ज़्यादा ख़राब थी, अब तो धीरे-धीरे करके ये कुछ सही हो रहे हैं। तो ये बिगोनिया बहुत अच्छा ऑप्शन है। ये भी आप अगर कटिंग से बचा ले जाते हैं ना तो नेक्स्ट टाइम आप इसको, आपको इसको लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगला प्लांट जो है ये जरबेरा का है। जरबेरा भी एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है और अगर एक बार लाके अपने गार्डन के अंदर ऐड करेंगे तो फिर सालों साल ये बना रहेगा। तो जरबेरा बहुत अच्छा ऑप्शन है, इसको आप लाकर ऐड कर सकते हैं।
डॉग फ्लावर्स, ये छोटे छोटे प्लांट जो हैं आपको ये जो दिख रहे हैं चारों, एक, दो, तीन और चार, ये चारों डॉग फ्लावर्स हैं। तो डॉग फ्लावर को लाकर आप अभी अपनी इसको एरेंथमम के नाम से भी जानते हैं। बहुत खूबसूरत फ्लावरिंग होती है, गुच्छों में फ्लावर्स आते हैं। और आपका डेंथस कैसे मैं भूल सकता हूँ, डेंथस को आप जो है वो ग्रो कर सकते हैं इस टाइम पर लाकर अपने गार्डन के अंदर। डेंथस में बहुत कमाल की फ्लावरिंग होती है। तो ये मेरे पास जो है वो डेंथस के चार प्लांट, पाँच प्लांट हैं और एक तो मेरे पास मेरा पुराना वाला बचा हुआ था, उसको मैंने लगा लिया है। और गजानिया है, गजानिया भी बहुत अच्छा ऑप्शन है, गजानिया को भी इस टाइम पर आप लाकर ग्रो कर सकते हैं। तो ये पांच प्लांट गजानिया के हैं मेरे पास। मैरीगोल्ड इस लिस्ट में कहाँ आप भूल से भूल जाएंगे। मैरीगोल्ड बहुत अच्छा जो है फ्लावरिंग करता है और मैरीगोल्ड की जाफरी और दो अलग अलग वैरायटीज आती हैं। ये मैं बता रहा था ना कि मैंने पॉइंसेटिया को कटिंग से ग्रो किया है, तो ये देखिए ये वही वाला प्लांट है जिसमें मैं बात कर रहा था कि येलो और रेड का कॉम्बिनेशन होके फ्लावर्स आते हैं इसके अंदर। तो ग्रो कर जाए I hope. और जितनी भी कटिंग मैंने लगाई थी इसके अंदर भी देखिए जो है ये इधर से एक ब्रांच निकल आई है और बाकी भी ग्रो कर जाएंगी I hope. और इसके अलावा जो है आप इम्पेशंस को इस टाइम पर लाकर अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। इम्पेशन की दो वैरायटी आती हैं, एक जो थोड़ा बालसम की जैसे पत्तियां आती हैं बिल्कुल जो हमारा देशी गुल मेहंदी होता है उसको मत लीजिएगा, वो थोड़ा ज़्यादा ही सेंसिटिव होता है। बाकी ये विंटर के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है ये वाला जो इम्पेशंस होता है, तो इसको आप लाकर अपने गार्डन के अंदर ज़रूर ऐड कीजिए। और अगला प्लांट जो है वो टोरेनिया का है। मेरी थोड़ी हालत ख़राब है इस प्लांट की, हालांकि अब देखिए जो है यहाँ साइड से इसने ग्रोथ शुरू कर दी है। और टोरेनिया मैं बहुत टाइम से ढूंढ रहा था, पहली बार मुझे मिला और वो भी इस हालत में। बाकी जो है यहाँ पर मैंने नेमेशिया के सीड ग्रो किए हुए हैं। नेमेशिया आप जो है अगर जाकर मेरे वीडियोज़ के अंदर Alok's Gardening Tips जो है नेमेशिया फ्लावरिंग प्लांट करके सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। बा-, बार्की कोम का प्लांट मैंने ग्रो किया है, स्वान रिवर डेजी जिसको बोलते हैं, तो उसको भी जो है मैंने लगाया हुआ था पिछली बार भी अपने गार्डन के अंदर और इसके पहले भी। और यहाँ पर पेपर फ्लावर में ही मैंने ऐड किया है और कॉर्नफ्लावर के सीड्स मैंने लगाए हैं, आपके एस्टर के सीड्स डाले हुए हैं। एस्टर के अलावा मैंने यहाँ पर जो है आपका फ्लॉक्स का सीड डाला हुआ है, आपका एनुअल क्रिसेंथेमम भी यहाँ पे मैंने सीड्स ग्रो करे हैं। जल्दी ये ग्रो कर जाएंगे तो मेरे लिए अच्छा होगा। मैंने नेस्ट्रीशियम का सीड डाला हुआ है और ऐसे बहुत सारे प्लांट मैंने लगाए हुए हैं। फ़िलहाल जो कुछ ज़्यादा ही जैसे फेमस प्लांट हैं, ज़्यादा लोगों के बीच में जाने जाते हैं, उन सबको मैंने आप सभी के साथ जो है इंट्रोड्यूस कर दिया। बरबीना भी मैंने सीड डाला हुआ है।
मैंने एक वीडियो डाली थी, कुछ सीड्स मैंने ऑनलाइन मंगाए थे, तो उसके अंदर मैंने जितने सीड्स दिखाए थे लगभग वो सारे ग्रो कर लिए हैं, दस पंद्रह तरह के। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग चाहें तो वहां पर जाकर देख सकते हैं। और नर्सरी से आप प्लांट लीजिए, सीडलिंग मत कीजिएगा, सीडलिंग करने से कोई विशेष फ़ायदा इस टाइम पर अब नहीं है। तो ये है वो प्लांट जिनको लाकर अभी आप अपने गार्डन के अंदर ऐड कर सकते हैं। इनमें से मैक्सिमम जो है वो फ्लावरिंग प्लांट हैं और आपका कोलियस जो है सिर्फ वही एक ऐसा प्लांट है जो थोड़ा ऑर्नामेंटल प्लांट्स की लिस्ट में गिना जाएगा। तो बहुत अच्छा ऑप्शन है, फटाफट नर्सरी जाइए और विंटर को कैश कीजिए। विंटर में बहुत सारे फ्लावरिंग प्लांट आते हैं जिनको आप अपने गार्डन के अंदर लगाकर कमाल की फ्लावरिंग उनसे ले सकते हैं। कैसी लगी मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.